दो दिन पुर्वर टवेरा का चार पईया वहान पास के बावनगाव शिवाब में एक खेत में पूरी तरह से जलावा पाया गया था और पास के एक पेट पर जानवर बंदे वे थे मंगलवार सुबा ये खटना सामनी आते ही इलाके में संसरी फैल के थी कापा पुलिस ने मामला दश कर मामली की जाच की है इसे बेज गाड़ी जलाने वाले तीन आरुपियों को चोबिस घंटे के अंतर गिरफतार कर लिया गया प्राप्त जानकारी के अनुसार गौरक्षक सुरक्षा बल को गुट सुचना मिले कि टवेरा वाहन क्रिमांग M.H.31 C.N.3452 में आज गायों को खेरी मध्य प्रदेश से नाफुल ले जाय जा रहा है इसके मताबरि गौरक्षकों ने 52 गावशिवार के एक खेट में गाड़ी रुकी और ड्राइवर के पिटाई की चालक चंगुल से भागने में सफल रहा गौर रक्षकों ने गाड़ी से गाय को नरीकाद कर खेट में एक पेट से बांधिया और गाड़ी में आग लगा दी ये गाड़ी एक शिक्षक की है और गाड़ी मालिक ने इसे नौ-दस माँ पहले बेश दिया था पशुत तसकरी में शामिल आरोपी ने वहाल को अपने ना और तक्निकी पॉर्मलिक का इस्तिमाग करती वे और कुछ गुप्त मुपिर की सुचना की आधार पर गिरफदार किया गया। जबकि कुछ संतिकनों को पुलिस्टेशन बुलाकर पुछताश की गी। आरोपी के खिलाब धारा 435, 324, 147, 148, 150 और 394 के तहट मामला दर्श क्या क्या है। खापा धानिदार सुनेल दही बाते ने संभावना जताई है कि इस मामले में करीब 10 से 12 आरोपी हैं। यह मामला गंपिर और सम्वेतन शिल होने से मामला अलग मोड ले सकता है। इस कारण गोपनियता बरती चारी हैं। मामले में नाकपुर ग्रामिन पलिस अदिक्षक हर्श भूर्दार विशेश ध्यान दे रहे हैं। इसकी जानकारी दी गई। अरुक्त आरोपी ने इस मामले और इस अप्रात को कबूल कर दिया। मुदवार को जब आरोपी को साउनेर कोट में पेश किया गया तो उसके खिलाब पशुकुरुटा अदिनियम की तहद कारिवाई की गई। साथी उन्हें एक दिन की PCR भी मिली है। गुर्वार को आरपियों को दुबारा कोट में पेश क्या क्या तब पुनर प्रिसियार प्राफ्त क्या क्या है। गटना की आके की चार्ज ग्रामिन पुलिस अदिक्षक हर्श पूतार अपर पुलिस अदिक्षक रमेश दुमल और विभागयों पुलिस अदिकारी अनिल मस्के खापा के थानिदार सुनिल दही भाते, ASI प्रमोद बंसुड वस्थ पुलिस कर्वियों के मार्ग दर्शन में की चारी है, NBC News के लिए खापा से डॉक्टर चंडरकान ठवरे के रिपूर